प्रदेश में लगातार तापमान बढ़ता जा रहा है। ऐसे में बढ़ती गर्मी के चलते लू लगने की संभावना भी लगातार बढ़ती जा रही है। बढ़ती गर्मी के चलते शरीर का तापमान लगातार बढ़ते रहना और लू लगने का संकेत है। ऐसे में एक और तापमान बढ़ता है और दूसरी ओर कोरोना संक्रमण का खतरा भी प्रदेश के लिए एक नई मुसीबत बनता जा रहा है। आपको बता दें कि लगातार गर्म वातावरण में रहने से लू लगने का खतरा अधिक खतरा अधिक बढ़ जाता है, जिसमें शरीर के साथ साथ बढ़ते तापमान के साथ सरदर्द, उल्टी होना, तेज सांस, बेहोशी, दौरे पड़ना, शरीर लाल पड़ना जैसे समस्याएं होती है। इसी के साथ कई बार शरीर का लगातार तापमान बढ़ते रहने से रोगी की मौत भी हो जाती है। ऐसे में लू से बचने के लिए दोपहर और तेज गर्मी में घर पर ही रहना प्रमुख बचाव है और बीमार होने पर जल्द से जल्द डॉक्टर से सलाह लेने चाहिए और उपचार शुरू कराना चाहिए।
जो लू के जो सामान्य लक्षण है उसमें जैसे सर में दर्द होना, जी मचलाना, उल्टी जैसा मन होना, अत्यधिक थकान होना, बार बार प्यास लगना, मांसपेशियों में ऐंठन और दर्द होना और चक्कर आना, ये सामान्य लक्षण है। सीवियर केस में इसमें जब हीट हीट स्ट्रोक सीवियर होता है तो उस केस में <clears throat> आदमी को पल्स बढ़ जाती है, उसका बीपी बढ़ जाता है, उसका जो टेम्परेचर होता है बॉडी का वो 104 से 105 डिग्री के आसपास हो जाता है। इस केसेस में कभी कभार आदमी को सीजर भी आ जाते हैं और पेशेंट अनकॉन्शियस भी हो जाता है। हीट स्ट्रोक का जो कारण होता है वो होता है कि जो अपना बॉडी का जो मैकेनिज्म होता है टेम्परेचर कंट्रोल का, जब अपने ऐसे हाई इन्वायरमेंट में जहाँ ह्यूमिडिटी ह्यूमिड और हाई इन्वायरमेंट होता है वहाँ अगर आप ज़्यादा देर रहते हैं तो बॉडी का जो टेम्परेचर कंट्रोल का जो मैकेनिज्म होता है ना वो प्रॉपर काम नहीं कर पाता है। तो इस वजह से अपने जो हीट स्ट्रोक।